नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying के इस वक्त की नई अपडेट में। फ्रेंड्स, रोजाना की तरह हम फिर से आप सभी लोगों के लिए एयरलाइंस और ट्रैवल से जुड़ी हुई कुछ बेहद ज़रूरी और काम की खबरों को लेकर आ चुके हैं। इस वक्त की जो पहली बड़ी खबर सामने आ रही है वो डीजीसीए से आ रही है। डीजीसीए के द्वारा यहां पर भारत के एयरलाइंस कंपनियों की तरफ से जो समर शेड्यूल की फ़्लाइटों की लिस्ट जारी की गई थी उसको अप्रूव कर दिया गया है। आपको यहां पर बताना चाहेंगे कि समर शेड्यूल में इस समय भारत की एयरलाइंस कंपनियां काफ़ी बड़े लेवल पर अपनी फ़्लाइटों को ऑपरेट करने वाली है। जो समर शेड्यूल की लिस्ट सामने आई है उसमें भारत की एयरलाइंस कंपनियां एक सप्ताह में टोटल पच्चीस हज़ार तीन सौ नौ फ्लाइटें ऑपरेट करेगी, जो कि भारत के टोटल 112 एयरपोर्ट से ऑपरेट की जाएगी। आपको बता दें कि इसमें सबसे ज़्यादा फ़्लाइटें जो है वो इंडिगो एयरलाइंस ऑपरेट करने वाली है। इंडिगो एयरलाइंस यहाँ पर एक सप्ताह में टोटल ग्यारह हज़ार एक सौ तीस फ्लाइटें ऑपरेट करेगी। दूसरे नंबर पर यहाँ पर स्पाइसजेट है, जिसके द्वारा चार हज़ार एक सौ बानवे फ्लाइट ऑपरेट किया जाएगा। तीसरे नंबर पर गो फर्स्ट है और चौथे पर एयर इंडिया, फिर विस्तारा और एयर एशिया इंडिया का नंबर है। साल 2020 के बाद ये पहली बार है जब भारत की एयरलाइंस कंपनियां अपने समर शेड्यूल में सबसे ज़्यादा फ़्लाइटें ऑपरेट करने जा रही है और ये माना जा रहा है कि अब कोरोना वायरस का अंत आ चुका है और भारत में नॉर्मल बेसिस पर नॉर्मल फ़्लाइटें अब चालू हो रही है। फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और अगली खबर यहाँ पर मुंबई एयरपोर्ट से सामने आ रही है। मुंबई एयरपोर्ट को यहाँ पर बेस्ट इंटरनेशनल एयरपोर्ट का अवार्ड दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, ये जो अवार्ड है मुंबई एयरपोर्ट को लगातार पांचवी बार मिला है और यहाँ पर ये जो अवार्ड है वो एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल की तरफ से दिया गया है। आपको बता दें कि यहाँ पर मुंबई एयरपोर्ट जो है वो एशिया पैसिफिक रीजन में अपने साइज़ के हिसाब से सबसे बेस्ट एयरपोर्ट साबित हो रहा है। आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ पर एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल की तरफ से एएसक्यू किया जाता है, यानी कि एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी चेक किया जाता है और इस मामले में मुंबई एयरपोर्ट को बेस्ट एयरपोर्ट का अवार्ड दिया गया है। फ्रेंड्स, एक और बड़ी खबर यहाँ पर लखनऊ एयरपोर्ट से सामने आ रही है। आपको बताना चाहेंगे कि उत्तर प्रदेश के लखनऊ एयरपोर्ट को अब और भी काफ़ी बड़े लेवल पर डेवलप किया जा रहा है। इस समय लखनऊ एयरपोर्ट से इंटरनेशनल फ़्लाइटें काफ़ी बड़े लेवल पर ऑपरेट की जा रही है और आगे आने वाले समय में अब लखनऊ एयरपोर्ट से पैसेंजर्स फ्लाइट के अलावा कार्गो फ्लाइट्स को भी ऑपरेट किया जाएगा। इसके लिए लखनऊ एयरपोर्ट पर नई फैसिलिटी का निर्माण किया जा रहा है। इस नई फैसिलिटी के बनने से लखनऊ एयरपोर्ट पर 40% कैपेसिटी को बढ़ाया जाएगा और अब वहां पर कार्गो फ्लाइट भी काफ़ी बड़े लेवल पर ऑपरेट हो पाएंगी। इन सब के अलावा फ्रेंड्स, यहाँ पर लखनऊ एयरपोर्ट इस चीज़ में भी लगा हुआ है कि वहाँ पर रीजनल डिस्ट्रीब्यूशन हब बनाया जाए, जिसके माध्यम से उत्तर प्रदेश के साथ साथ मध्य प्रदेश, बिहार, इन सभी राज्यों के माध्यम से जो भी एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट किया जाता है वो सारी की सारी चीज़ें अब आगे आने वाले समय में लखनऊ एयरपोर्ट से ही हो सके।
फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और एक और बड़ी अपडेट यहाँ पर विस्तारा एयरलाइंस से सामने रही है। आपको बता दें कि विस्तारा एयरलाइंस के द्वारा अब यहाँ पर सिंगापुर के लिए भी इंटरनेशनल फ़्लाइटों की शुरुआत कर दी गई है। आज से विस्तारा एयरलाइंस जो है दिल्ली से सिंगापुर के लिए अपनी नई फ़्लाइटों की शुरुआत करने जा रही है। यहाँ पर विस्तारा एयरलाइंस के द्वारा ये जो फ़्लाइट है सप्ताह में दो दिन ऑपरेट की जाएगी और यहाँ पर विस्तारा एयरलाइंस ये सभी की सभी फ़्लाइटें वैक्सीनेटेड ट्रैवल लेन के अंतर्गत ऑपरेट करेगी, यानी कि जो लोग भी इन फ़्लाइटों से ट्रैवल करके जाएंगे उनको सिंगापुर में जाने के बाद वहाँ पर क्वारंटीन में नहीं रहना पड़ेगा। फ्रेंड्स, एक और ख़बर यहाँ पर पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन यानी कि पीआईए की तरफ से सामने आई है। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के द्वारा टोटल 50 बिलियन रुपीस का यहाँ पर लॉस डिक्लेयर किया गया है, जो कि अब तक का सबसे ज़्यादा लॉस है। यहाँ पर आपको एक बात बताना चाहेंगे कि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस कंपनी के ऊपर कई सारे सैंक्शन लगे हुए हैं, जिस कारण से ये अपनी फ़्लाइटों को यूरोप और यूएसए जैसे देशों में ऑपरेट नहीं कर सकती है। इस समय पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस कंपनी अपनी ज़्यादातर फ़्लाइटें चाइना और इसके अलावा मिडल ईस्ट जैसे देशों में ऑपरेट करती है। फ्रेंड्स, एक और बड़ी खबर यहाँ पर स्पाइस जेट से सामने रही है। स्पाइस जेट के एमडी और चेयरमैन जिनका नाम अजय सिंह है, आपको बता दें कि इनके ऊपर एक धोखाधड़ी का मामला चल रहा था, जिसमें ऐसी खबरें सामने आ रही थी कि इनकी गिरफ्तारी हो सकती है। लेकिन यहाँ पर आपको बता दें कि इनको आखिरकार हाई कोर्ट की तरफ से रिलीफ दिया जा चुका है और हाई कोर्ट ने यहाँ पर इनकी गिरफ्तारी के ऊपर रोक लगाते हुए 28 मार्च तक का समय दे दिया है। 28 मार्च तक अजय सिंह को इस समय गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है। अगली अपडेट यहाँ पर साउथ कोरिया से सामने आ रही है। साउथ कोरिया की गवर्नमेंट के द्वारा अब सभी इंटरनेशनल पैसेंजर जो लोग भी साउथ कोरिया में एंट्री करेंगे उनके ऊपर नए नियम लागू कर दिए गए हैं। नए नियमों के तहत अब जो लोग भी साउथ कोरिया में ट्रैवल करके जाएंगे उनको अब वहाँ पर क्वारंटीन में नहीं रहना पड़ेगा यदि वो फुली वैक्सीनेटेड हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर साउथ कोरिया की गवर्नमेंट के द्वारा भी क्वारंटीन के नियम को ख़त्म किया जा चुका है, लेकिन ये जो नियम है कुछ देशों के ऊपर लागू नहीं किया जाएगा, जिनमें शामिल है पाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, यूक्रेन और म्यांमार। यदि इन देशों से जो लोग भी साउथ कोरिया में ट्रैवल करके जाएंगे उनको अभी भी वहां पर सेल्फ क्वारंटीन में रहना पड़ेगा। इसके अलावा बाकी सभी देशों के लोगों को अब क्वारंटीन में नहीं रखा जाएगा, ऐसा यहाँ पर साउथ कोरिया की तरफ से खबर सामने आई है। लेकिन आपको बता दें कि वहाँ पर जाने के बाद दो बार कोरोना वायरस का टेस्ट किया जाएगा और दोनों बार कोरोना वायरस का टेस्ट यहाँ पर नेगेटिव आना चाहिए। ये यहाँ पर साउथ कोरिया की गवर्नमेंट के द्वारा लेटेस्ट नियम में बताया गया है। फ्रेंड्स, एक और बड़ी खबर यहाँ पर यूएस से सामने आ रही है। यहाँ पर यूएसए की गवर्नमेंट के द्वारा मास्क के नियम को अब फिर दोबारा से एक महीने से बढ़ा दिया गया है। आपको बता दें कि जो लोग भी इस समय यूएसए में हैं, वहाँ पर किसी भी फ़्लाइट से ट्रैवल करते हैं, ट्रेन में ट्रैवल करते हैं या फिर कहीं पर भी जाते हैं, तो उनको अभी भी मास्क लगाना कंपलसरी रखा गया है। इससे पहले यूएसए की गवर्नमेंट के द्वारा इस नियम को 19 मार्च तक के लिए रखा गया था, लेकिन मौजूदा हालात को देखते हुए यूएसए की गवर्नमेंट के द्वारा मास्क के नियम को एक महीने से और बढ़ा दिया गया है और अब ये जो मास्क का मैंडेटरी जो नियम है वो अब 18 अप्रैल तक रहने वाला है।
आपको बताना चाहेंगे कि यूएसए के बहुत सारे नागरिक ऐसे हैं जो कि मास्क के खिलाफ प्रदर्शन करते हुए आए हैं, लेकिन अभी तक वहां की गवर्नमेंट के द्वारा इस नियम को मैंडेटरी रखा गया है और सभी लोगों को इस समय जो लोग भी ट्रैवल कर रहे हैं उन सभी लोगों को मास्क लगाना कंपलसरी है। फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और अगली खबर यहाँ पर एयर इंडिया एक्सप्रेस से सामने आ रही है। एयर इंडिया एक्सप्रेस ने यहाँ पर कतर के दोहा के लिए कई सारी फ़्लाइटों की नई लिस्ट निकाल दी है। जो लोग भी दोहा के लिए ट्रैवल करना चाहते हैं वो एयर इंडिया एक्सप्रेस से अपनी टिकट की बुकिंग कर सकते हैं। इसकी जानकारी यहाँ पर एयर इंडिया एक्सप्रेस की तरफ से दी गई है, जहाँ पर उन्होंने बता दिया है कि समर शेड्यूल के तहत जितनी भी फ़्लाइटें ऑपरेट हो रही थी उन सभी फ़्लाइट्स की टिकट की बुकिंग आप कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर एयर इंडिया एक्सप्रेस ने बताया है कि वो इन सभी एयरपोर्ट से इस समय दोहा के लिए अपनी फ़्लाइटों को ऑपरेट करने वाली है, जिसमें शामिल है कोची, कन्नूर, मुंबई, मैंगलुरु, त्रिची, त्रिवेंद्रपुरम और कोझिकोड। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर ज़्यादातर केरला के एयरपोर्ट हैं। इसके अलावा मुंबई और भी कई सारे एयरपोर्ट हैं जहाँ से अब आप सीधे दोहा के लिए ट्रैवल कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी इस वक्त की एयरलाइंस और ट्रैवल से जुड़ी हुई कुछ बेहद ज़रूरी और काम की अपडेट। ऐसी और खबरों को रेगुलर बेसिस पर जानने के लिए हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट समय पर मिलती रहे।